नमस्कार मैं प्रोफेसर रामबक्स भारते भासा के अंदर जवारलाल नेरुविश विद्याले नई दिली आज हम समकालें साहित चिंतन में उपन्यास का सिद्धान्त विशे पर हम चर्चा करेंगे इस इकाई के अध्यन के उपरांत आप साहित विदा के रूप में उपन्यास की विकास प्रक्रिया जान सकेंगे उपन्यास की परिभासा और उसके स्वरूप का परिचे प्राप्त कर सकेंगे प्रसिद आलो चक्राल फाक्स की उपन्यास संबंदी आउदारनाओं से परिचित हो सकेंगे उपन्यास और यथातवाद के संबंद में की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे और उपन्यास का समाज सास्त्र से कैसा रिष्टा है इसे आप समझ सकते हैं ये जो उपन्यास है इसका जन्म आधुनी काल में हुआ प्राचीन काल में उपन्यास नहीं था जब एक नई विदा हमारे सामने आती है तो वो अपना एक नया सास्त्र ले करके आती है तो उपन्यास को समझने के लिए किस तरह का सास्त्र आखिर ये क्यों उपन्यास हमारे जीवन में आया जब पत्र पत्रिकाओं आपको ध्यान है शुरू में जब उपन्यास आया था तो पत्र पत्रिकाओं में धारवाईक रूप से छपा करता था और फिर जिसे पत्र पत्रि बाद में जाकर के बहुत बड़े बड़े उपन्यास कार आए और उन्होंने इस विधा को एक साहितिक और कलात्म घरिमा परदान की इस उपन्यास के दौरा कई चीजें होने लगी थी एक जो सुरुवात के उपन्यासों ने किया था को एक नेतिक शिक्षा का काम करते थे कि स ज़दा परतान नहीं होना चाहिए इस्त्रियों को सिक्षित करना चाहिए सिक्षित से बहुत फाइदे होते हैं तो यह जो नेतिक शिक्सा उसका कि उपयोग होता था दूसरा की तब यह प्रस्ण मैं उठा कि फिर उपन्यास का संबंद गद्य विदाओं से है ये कविता की विदा नहीं है ये कावे आत्मक नहीं है जैसे महा कावे कावे आत्मक होता है कविता का अंदर सारी बातें वो कहते हैं वरनन कथा बगरा सब चीजें कावे आत्मक होते हैं लेकिन ये गद्य तो किन परिशिति गद्दे उत्पन हुआ गद्दे के उत्पन होने के बाद में ये उपन्यास नामक जो रचना है वो कैसे आई इसका जो प्रस्ण है वो प्रस्ण इस उपन्यास की सिद्दान्तिकी में या सिद्दान्तों की जब हम चर्चा करते हैं तब आएंगे तो ये जो विधागत टेता हैंन तो होती थी ही टोप देश की कहानियां और कहानियां तो थी श्ण्सक्रत में हमारे लेकिन ये महाकावे के कौर जो प्रबंदात्मक महा कावी होता था हुचिह Landesregierung उप कहा जाता था और हिंदी में हमने इसे उपन्याश नाम दिया यह समाज के बारे में देश दुनिया के बारे मम हमको जानकारी प्राप्ट करणी जो समाचार पत्रों से पूरी नहीं होती यह जो शूचनाउज से पूरी जिसको कहना चाहिए था कि इस मद्धिवर्ग का जो पाठक वर्ग पैदा हुआ इस पाठक वर्ग के साथ में यह उपन्यास नामक रचना आई इसके इस पर जब यह उपन्यास कई बार ऐसा होता है कि जब पहले साहितिक रचना आती है और फिर उसके उसका शास्त्र निर्मि होता है तो यह गधी यूग में आया तो हेगल ने इसको परिबासित करने की कोशिश ने का kач iliae का महाकावी है और यह एक तरह से गधी यूग का महाकावी करके घंढ़ने इसके सुरूप को निस्चित्वी किया और इसके विकास पर भी आगे प्रकास की आगे उस कि विक्सित होने वाली विदा माने जिसका कहने का मतलब यह कि जब तक गद्ध यूग चलेगा तब तक उपन्यास का महत हो रहेगा तो इसी तरह से राल प्रफाक्स ने नौवल एंडी पिपल नाम किताब में कहा कि यह बुर्जुवा समाज का बढ़न होता किसानों का जमिदारों का उनकी कथाओं का इसमें नहीं होता वह महत्पूर नहीं वह चीज़ें आपको पहले वाले दूसरे वाले के अंदर आ जाएगी इसी तरह से एक आलोचक है उन्होंने का कि उपन्यास ऐसी कला है जिसमें मनुष्य सामाजिक और एतिहासिक द्रश्टी से निरूपित होकर सामने आता अब इनके जो पात्र है यह कि यह कोई मित की पात्र नहीं हो सकते मित की पात्र महाकावी में आ सकते हैं आपको एक व्यक्ति को इस्था इसलिए यह विद्धा थोड़ी सी अलग है इस अर्थ में अगर आप कविता से अगर आप उपन्यास की तुलना करें तो कविता के अंदर आत्म परिक्ता होती है कवी कल्पना करता है और कल्पनाम कहता मैंने ऐसा सोचा मैंने ऐसा सोचा मुझे दूज का चांद ऐसा दिख संबंध होता है उस संबंधों का वड़नन की बतो से पूनरजीवित होती है इसलिए यह वस्तूपरक कला है एक वरणन के भीतर से एक कला का वह निर्मान करता है इसलिए हमारे जो प्राचीन जो कावेशास्त्री सिद्दान्त है मसलन प्लेटो और रस्तु आप जानते हैं प्लेटो और रस्तु ने कावेशास्त्र के बहुत महत पूर्ण बातें कही भारत ने नाटे शास्त्र में बहुत महत पूर्ण कही भारत में लेकिन इन्होंने किसी ने भी ये जो सिद्धान्त थे ये उपन्यास पर लागू नहीं होते अनुकरन का सिद्धान्त कविता पर लागू होता है इसी तरह रस्र का जो सिद्धान्त है वो भी उपन्यास पर लागू नहीं होता वो नाटक पे और कविता पर लागू होता है तो ये जो बाद के जो आलोचक थे जब उपन्यास बहुत सारे हमारे सामने जब रसना सामने आ गई तो हमारे बहुत सारे आलोचक सामने आए और उन आलोचकों ने उपन्यास का वरनन विसलेशन किया और नई माननेता हैं हमारे सामने रखी जिसमें राल फाक्स है जाज लुकाच है मैसल फिरा का मिसल जिरेफा है इस तरह के बहुत सारे आलो चक आए और जिन्होंने उपन्यास के सुरूप के बारे में रिका राल फाक्स ने उपन्यास के बारे में कई महत्वपून बातें कई और बोड़ा उनकी पुस्तक जो है उपन्यास के शेतर में हिंदी में भी बड़ी पठनी है उपन्यास और लोक जीवन के नाम से और इनों ने पस्चिमी यूरप में जो यथार्तवाद का विकास जिस तरह से हुआ तो एक मुख्य धार्ना वहां से सुरू होती है उपन्यास के साथ में एक आलोचना की वो यह के उपन्यास के साथ में यथार्तवाद की धार्ना हमारे सामना थी पहली बड़ी साहितिक धार्ना कि आपको जिंदगी के यथार्त का वर्णन करना अब आप जिंदगी के यथार् तो यह माना जाएगा कि लेखक को यथार्थ की समझ नहीं होती है तो अलोचक उस पर उंगली रखता है कि नहीं आप ये ठीक नहीं करतें तो उपन्यास में जो फेंटेसी जो सपन हैं जो आदस चित्र कताएं हैं उनके मूल में भी रचना जो आलोचक हैं वो जिंदगी के य विरुद मनुष्य का संगर से यह दिखाते हैं लेकिन समाज के भीतर भी तो कोई टकरा होते हैं समाज के भीतर भी एक दूसरे वर्ग से जो टकराट होती है उस टकराट की अभ्यक्ति होनी चाहिए और वो अभ्यक्ति सही सही होनी चाहिए अब सही सही है कि नहीं है इसका नि किया और आज हमको बढ़ते समय वो रचनाकार कैसा लगता है कि इसने ठीक किया कि नहीं किया यह माने जो जो सबसे महत्वपूर्ण आलोचना का बिंदू होता है उपन्यास का कि वो कितना जीवन से जुड़ा हुआ है कितना जीवन का यथार्त है और जीवन का यथार्त किसी भी एक रचना में संपूर्णता में अव्यक्त नहीं होता जीवन बहुत बिखरा हुआ भी है बहुत फैला हुआ भी है एक व्यक्त कि जो उतकरष्टता का जो माप दंड है वो उतकरष्टा का माप दंड है कि उसमें यथात का कितना बड़ा रूप सामिल किया गया तॉलस तॉय की रचना में lid का दरपन्वा owा किसी नालो चकने का तो टॉलस तोई में यह अथात है या हम प्रेम चंद की रचनाओं में कहते हैं कि इसमें भारती किसान का अंश्वाद इंता अंदोलन का बड़ा गहरा और बारीक मार्मिक विशलेशन है अब उसमें बहुत सारी से पैदा हुआ यह प्रस्ण इस बिंदू से हुआ कि लेखक को यथार्थ जीवन की सही जानकारी होनी चाहिए और अगर यह सही जानकारी नहीं है तो वहाँ पर आलो चना यह बिंदू रखती है कि यह आपने गलत किया तो यह जो समाजिक जीवन का जो चित्रन है यह समाजि सील होता है परिवर्तन सील होता है और जो समाज की व्यापक विकास प्रकिरिया है उसका हिस्सा होता है रचनाकार जिस समाज और परिवेश में जीता है उस समाज और परिवेश के यथार्थ का अनभव रचनाकार अनेक रूपों में करता है यथार्थ का सामाने और तातका इस बात में थोड़ा जानने की ज़रूरत है कि रचनाकार एक खास हिस्से को अनुभव करता है तो उसके जीवन अनुभव का एक सीमा है आपके जीवन अनुभव से बाहर भी समाज रहता है उस समाज का अगर आप चित्रन नहीं किया तो आपकी रचना कमजोर हो जाएगी फिर उस संपूर्ण ताका आपने वर्णन किया यहां पर एक प्रस्ण बराबर उठता रहता है कि जो सामाजिक रूप में परिनत होता है कि नहीं होता है और वहां पर कोई गडबडी रचनाकार से कई बार हो जाती है कि हमारे पास सामगरी है आपने जीवन की सामगरी का चित्रन कर दिया लेकिन वो सामगरी कला नहीं है आपको उसे कला बनानी पड़ती है तो रचनाकार कहां पर उस जीवन की सामगरी को कला रूप में परिनत कर देता है ये उपन्यास को पढ़ते समय उपन्यास की आलोचना में सबसे पहला बड़ा यह आता कविता में यह प्रस्ण नहीं आता कविता में एक तो यह कोई आवशक नहीं है कि आपने उस यथार्थ का वर्णन किया हो फिर उस यथार्थ को आपने रूपांत्रित किया हो उपन्यास में तो यथार्थ होता ही होता है उपन्यास में तो जिंदगी तो होती ही होती है या जिंदगी कलात्मक रूप से निर्वित की हुई होती है यह महत्पूर्ण होता और यह जो कलात्मक रूप से निर्वित करने का जो काम होता वो काम अनभव के बाद आपके विचारदारा से या आपके द्रश्टी कौन से होते हैं आपको कौन सी चीज अच्छी लगती है माल लीजिए कि आप कोई भी उपन्यास आप पढ़ते हैं मां आपने जूटा सच उपन्यास पढ़ा यह तो आपने जेदेव पूरी का चरित्र आपको ठीक लगा या नहीं लगा आप कहेंग है तो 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 लेखर्षा का जो इथा तब किस तरह ब्रके साथ में एक संभावीत परिकल्बना भी आई कि अगर ये स्थितियां होती है तो इस तरह का जीवन भी हो सकता है किसी किसी पात्र का ऐसा मनोविज्ञान भी हो सकता है एसा पात्र क्यों नहीं हो सकता हो सकता है हमने तो नहीं देखा न देखा होगा तो भी हो सकता तो यह जो गुंजाई से यह उपन्याशकार को मिलती है और इसलिए उपन्याशकार नमीन स्रष्टी करता है मोलिक स्रष्टी करता पात्र जो आता है उस पात्र में आपको ये दोनों चीज़े मिलती है अब यहां पर एक और प्रश्ण है जिस पर विचार करने की जरूरत है कि आप ने एक पात्र गड़ा जो पात्र हो सकता अब अगर हो सकता है तो यह इसमें तो आपकी समझ हुई कि यह हो सकता लेकिन है नहीं और कभी हुआ नहीं तो भी उपन्यास की कला की द्रश्टी से वह एक बहुत महत्वपूर्ण काम आप ने किया कि आपने एक नई स्रश्टी कर दी और यहां पर एक और प्रस्ण की तरफ जार्ज लुकास ने जिक्र किया कि जो पन्यास के जो पात्र होते हैं उश्में प्रातिनी दिख्ता होने चाहिए मसलन किसान है किसान कई तरह कर हो सकते लेकिन एक जब आप किसान का चितरन करें तो किसकर के जादा तर गुंड उस पात्र में होने चाहिए और ग्यास कोई चिसानों का फ्रत्य निदी पॉठर कोई बीजिआ ङ yapıyorsun होरी का मामला तो रह गए हैं यह जो प्रतिनीदी की होती है, olsun आपको उस संबूर्ण वर्ग या समू की समझ से आती है आप ऐसे किसी का प्रतिनीदी पात्र नहीं बना सकते तो उपन्यास के जो पात्र होते हैं वो पात्र जो है प्रतिनीदी होने चाहिए तो प्रतिनी दिखता किती होएगी और व्यक दिखता किती होएगी कितना वो पात्र स्वेम अलग होएग तो वो किसी वर्ग या समू का प्रतिनीदि नहीं है वो एक विशेष्ट विचित्र पात्र है वो अलग से पात्र है उनको आप उनको आप इस तरह से सामिल नहीं कर सकते हैं कि यह जैसा कोई सामाने राजा जैसा यह राजा नहीं यह ऐसा नहीं होता है उसकी सारी होता है या लुकाच कहते हैं कि उसको प्रातिनिदिक होना चाहिए तो जितनी उसके अंदर इतनी विश्वशनेता आती है कि हर एक व्यक्ति को यह लगे कि यह मेरे इस वर्ग का यह प्रतिनिदी पात्र है लेकिन अगर आपने उस वर्ग की सारी विशेष्था हैं उसके प्रामाने कुछ मानविए विशेष्था मिलती है लेकिन हर व्यक्ति अलग होता हर व्यक्ति की एक व्यक्तिक विशेष्था होती है तो उसके है ऐसा दूसरा पात्रा आपको उपन्याशों का अंदर नहीं मिलेगा उपन्याश इस तरह से वह एक लेख की जो मोलिकता का प्रशन आता है वह यहां पर इसका उचित सामंजश होना चाहिए कि कहां रचनाकार ने उस प्रातनी दिखता का निर्वा किया है और कहां उस रचन हैं वह की समर्ता की दारना अतना बड़े लेवर पर बड़े इसतर पर ईपन्याश लिको कि उसमें सारे समाज आपके सांवर आजाइए पन्यास में समगरता का वर्न होता होता है वह उपन्यास बड़ा होता मैं आप देखते कई तरह के लोग आते हैं पत्रकार भी आते हैं उद्योग पती भी आते हैं विश्विद्याले के प्रोफेसर भी आते हैं महिला डॉक्टर भी आती तो यह सिकारी भी आते हैं कुछ खेल कूद मारे मनोरंजक वाले लोग भी आते तो अलग-अलग लोग किसली आते हैं क्योंक यसरचनाकार में हुछ सम्पून समाज की समगरता की समझ होती है वह समगरता की समझ पाठक को भी दी जाते तो उपन्यास पम धन्यास में रा estas में उसी नहीं है मानले अपने-अजनभी में नहीं इस तो ठीक है उसको माते हैं आप याद निर्मल-वरमा का लुपढ्यास से तो नहीं है कि संपूर्ण समाज का नहीं तो संपूर्ण नहीं ہے तो बड़ी रचना होने के लिए और इसलिए मुण उपञ्यास काज वरोग्यास के अभी संपूर्ण पर द बड़े उपपन्याशकार हैं क्योंकि इनकी रचनाओं में जीवन अपने समगरता में और बाद वाले उपन्याशकार में बढ़ता हुआ था और इस पर होती है और यह कहते हैं कि उपन्याशकार के की जो वो समाज को इस तरह से अभ्यक्त करती है दूसरा मेहत्वपूर्ण है कि विचारदारा जब यथार्थ का अनुभव रचना की अंतरवस्तु बनता है तो उसका रचना में रूपांतरण होता है और इस रूपांतरण की प्रकिरिया में विचारदारा की महत्वपूर्ण भू होती है इसलिए विचारदारा का यतात्वार से संबंद और भी अधिक जटिल होता अब यहां पर एक विचारदारा का प्रस्ण मेहत्वपूर्ण हो जाता है उपर्यासकार के लिए हो सकता है कि कवी जो अपने मूड के शाब से मन हमारा इस इस क्षण मेंने यह अनुबूती कि और आपका एक डायरी का अनफव था और आपने डायरी के अनफव कर लिख दिया तो कोई सुशंगत विचारदारा की जूट नहीं लेकिन जब आप पूरे समाज का वर्णन कर रहे होते हैं तो और समाज बिखरा हुआ समाज कभी खुला हुआ आपके सामने उस तरह से कभी भी नहीं आता जिस तरह से रचना माता तो रचना इस बिखरे वे समाज को एक सुगटित रूप में देती है और समाज को एक दिशा देती है इस समाज को देखो उसके लिए विचारदारा की जरूरत होती इसलिए रचनाकार की विचारदारा यथात को जिंदगी को समझने में महत्वण भूमी का अदा करती इसलिए जो रचनाकार की विचारदारा ये तीन इस तरों पर काम करती एक तो ये कि रचना की विचारदारा और यथार्थवाद की जो एतिहासिक्ता के इस्तर पर किस इतिहास के किस मोड पर रचनाकार ने रचना लिखी और उस रचना की अपनी क्या विचारदारा दूसरा रचना में दोनों के विशिश सुरूप के इस्तर पर और फिर रचना की संपूर्ण सरचना में दोनों के विचारणधाराट चाय प्रभुत वसालिए व्युपिक उसमें समाजिक यथार्वात के साथ किसी तरह के संबद्ध की अब्यक्ति यह संबंद काल्प्नीग हो सकता है और वास्टविक वी वसकता अपने के यथात के साथ संबंद सभी विचारदारा अत्म ग्रूपों में एक साथ नहीं होता माने जब आप ये देखते हो का आप विचारदारा का काल्पनिक रिष्टा हो सकता को जरूरी नहीं है कि उस यथात के बारे में आप बात करें कुछ और चीजों के बारे में भी बात कर सकत और वो विचारदारा जिसको कहना चाहिए प्रबुत्व शालिवर्ग की विचारदारा है या वो विचारदारा एक वेकलपिक विचारदारा है आम तोर से होता ही है कि जो रचनाकार है वो एक वेकलपिक विचार देता है एक नई स्रष्टी बनाता है समाज को एक नया तो हमेशा एक आदर समाज की आउधारना उस विचारदारा के बीतर रहती कि ऐसा समाज अच्छा होता है जो इस समाज को हम देख रहे हैं वो अच्छा नहीं है तो यह जो अच्छा नहीं है और जो अच्छा है इसका विवेक ही विचारदारा और इसलिए इसलिए जो यथार यााथ है वो रचना में गतिशील रूप में हमारे सामना आता यातार्थ, परिवर्तित हो जाता बदल जाता और उसको बदलने की चेतना और तीसरा यहें कि लिक ही चाहता है कि वो विचार गणा जाए और यह समाज बदल जाता만ा जाता हैُ जहीं जो छेतना होते हैं वो किस तरह से एक पात्र की जिंदगी की गती बदल देते हैं इसका उधारन अगर देखना हो तो बहुत मोटा सा उधारन है जो गोदान में आप सब विद्यादी जानते हैं कि गोदान में जो राई साहब है राई साहब की सारी इच्छा हैं भी मनों कामना हैं वो सब पूरी कर देते हैं प्रेम चंद उसकी बेटी का विवा हो जाता है और लड़के की सगई का निमंत्रन आता है और राजा की पद्वी मिल जाती है मुगद में सब मैंना सब चीजें एकदम व्यवस्तित हो जाती है और राय साब का लगता है कि मेरा जीवन जो है वो मेरा सुकी है लेकिन उपन्यास का जब उपन्यास समाप्त कर रहा होता है तब प्रेम चंद को लगता है कि ये पात्र बहुत ही बदमांस है या इस पात्र का कोई एतियासिक भविश् समाज में अच्छा नहीं माना जाता था और राय साब की सारी प्रतिष्णा दूल में मिल गई इस के बाद में जो पुतर है उस ने का मैं तो आपने जिस लड़की से विवा के से मेरे को काई वह में तो नहीं करता हूँ तो इस तरह से जितनी उसकी कामनाएं पूरी हुई थी वो सारी कामनाएं वो मिटा देते हैं क्यों मिटाते हैं ये मिटाने का काम प्रेमचंद की विचारधारा करती है क्योंकि प्रेमचंद ये मानते हैं कि स्वादीन भारत में या आगे आने वाले समय में या अंत में एतिय प्रेम्चंद के एक समझ है कि खन्ना का भविष्य बना रहने वाला है उद्योग दंदों का विकास इस देश में आगे भी होएगा और ये उद्योग दंदे समाप्त होने वाले नहीं हैं इस समझ की आपको जलक जांकी आपको गोदान में दिखने हूँ ये कहां से आता है सारे पात्र आपके सामने सब का निर्मान आपने किया तो इस यथात का जो जो रूप बदला ये जो बदला हुआ रूप ह की जो आलोचना है इस आलोचना में ये जो विचार्दारा का प्रशन है ये महत्पूर्ण आता है क्योंकि उसके बिनना आप यथार्त को नहीं समझ सकते इसलिए यथार्त और रूप में इसका कोई महत्तो है की नहीं उस कला रूप के रूप में भी हमें इस उपन्याश के बारे में सोचना चाहिए और निर्मल वर्मा ने कई सारे निबंध हिंदी आलोचना में लिखे हैं और यूरोपी आलोचना में भी उपन्याश के रूप पर उपन्याश के सिल्प पर और उसमें रचनाकार की ज करते हैं कोई पात्र किजी सी एक कास चीज़ प्रतीख और इसके बाद वर्णन किया जाता है और हालां कि वर्णन भी उसमें है एक और बात जो इस अंदर में यहां द्यान रखने की है कि यह जो रूप वाद है यह रूप वौद का संबंद उपन्यास से कभी नहीं जोड़ा गया आम तोर से रूपवाद का समद्ध चित्रकला से माना जाता है लेकिन कविता से आप उसका कर सकते हो थोड़ी बहुत कहानी में भी हालंकि कहानी में भी इसकी कोई संभावना नहीं होती उपन्यास के संदर में रूपवादी जितनी मान यहाँ मानेता एप रासंगी होती है और विशेश रूप से अमूरतन की कलाएं म मौतन की कलाएं जो है वो उपन्यास के सिद्धान्तों में लागू नहीं होती तो इसम Macedon रहता है ठोस रहता है वास्त्विक रहता है इसलिए इस यथात की अभीव्यक्ती में हमको ये होते हैं और यथात के रूपों पे होते हैं जब आप पूरे उपन्यास की सानचना की बात करते हैं तब कहते हैं कि 19 सताब्दी के उपन्यासों में समाज के किस किस हिस्षे का प्रतिनित मिलता या राजाओं का कैसा कैसा प्रतिनी दितु है या हमारे यह कहते हैं कि साब आपने कितने प्रकार के नोकरों का वर्णन किया किया है कि नहीं किया डॉक्तर के पैसे से जुड़े वे लोगों का वर्णन आपके उपन्यास में है कि नहीं है आपके उपन्यास में जो इंजीनियर है वो किस तरह के इंजीनियर है जैसे प्रेम चंद के उपन्यासों पर चर्चा करते समय लोगों ने उंगली रखी है आलोज को ने कहा है कि इसमें अंग्रेज फोज का कई खास वर्णन नहीं एक आज जगे काया कल्पने में या किसी में एक फोजी आते हैं कर्म भूमी उपन्य उपन्यास में दो फोजी आते हैं थोड़ी देर के लिए जब मुन्नी का बलातकार होता है बाकि किसी जगे पर फोज ही नहीं जबकि सारा सासन अंग्रेज फोज के द्वारा भारत होता था उसका वर्णन नहीं तो क्यों वर्णन नहीं क्योंकि प्रेम संदूश के खंड की एक तरह की कमी मानी जाती तो इन चीजों के आदार पर उपन्यास की आलोचना का आगे विकास होता है और विशेश रूप से यथार्थवाद के विविद रूपों का चित्रन और वर्णन उपन्यास में देखने को मिलता है उपन्यास की आलोचना के संदूश में आगे चल करके उपन्यास का समाश शास्त्र विक्षित हुआ और इस संदर में लुकास की बड़ी महत्वपून भूमीका है और उनकी एक किताब 1916 में प्रकासित हुई थी उपन्यास का सिद्दान उस समय उपन्यास जजाद लुकास मार्सवाज से परभावित नहीं थे और उसके बाद में जो दूसरे समाज आस्त्री थे लूशी गोल्ड मान थे उन्होंने इसके उपर किताब लिके तो इसमें आगे चलकर के लुकाच ने और दूसरे जो आलोचक थे उन्होंने दो आलोचना के यथातवाद के दो मांदंड बना एक आलोचनात्म के अथातवाद और दूसरा समाजवादी अथातवाद आलोचनात्म के अथातवाद उन्होंने मोटे तोर पे उससे कहा जिसमें समाज की आलोचना की गई कि ये समाज का हिस्सा ठीक नहीं है ये समाज का हिस्सा ठीक नहीं है ये सोशन हो रहा है ये ग इस्ताफना करने के लिए जाएगा तो समाजवाद की जो इस्ताफना करने वाले जो विश्वास करने वाले लोग थे वो समाजवादी यथातवाद के रूप में उनका जिक्र किया जाने लगा हालां कि बहुत सारे ऐसे आलोचक हैं जिन्होंने समाजवादी यथातवाद को क कोई विशेश मतलब नहीं होता कुछ दूसरे तरह के आलोचक भी हैं विशेश रूप से बाक्तिन एक आलोचकरूशी हुआ था उन्होंने रूपवाद की आंत्रिक्ता की धारना के अतिवाद से उबरने की दिशा दी और साथ ही मार्सवाद की प्रतिविंबन वादी मानेता को भी खारिच किया उन्होंने भासा और कल्पना की समवाद धर्मिता पर जोड़ दिया बाक्तिन के मतानुसार साहित के दूसरे रूपों की तुलना में उपन्यास की समवाद धर्मिता में अन्भव अपने अनेक रूपों में व्यक्त होने का अउसर पाता है उपन्यास की अनितम विशेष्टा ये है कि उसमें सामाजिक और वियक्तिक दोनों इस तरों पर विविदता का कलात्म गठन संभव हो पाता जाती है भासा की बूलियों पैसे समंदी मुहावरों साहितिक पदावलियों और पीडियों की अभिविक्ति छवियों का संयोजन होता है ये उप प्रतिविम्बिन होता है साहिति में इस प्रतिविम्बिन वादी धारना की एकांगिता की इन्हों ने आलोचना की हिंदी में जहां तक उपन्याश के सिद्धांतों की चर्चा करने की बात है तो हिंदी में उपन्याश की आलोचना का प्रारंब प्रेम चंद के आगमन के पस्चाय सुरू होता है और प्रेमचंद की रचना जब प्रकासित हुई तो उनका उनकी जो है वो पुस्तक समिक्षा के रूप में कुछ चीजें हमारे सामने आई कालिदास कपूर और जनारदन प्रसाद जाद्वी जिने प्रेमचंद की रचनाओं के आलोचना की सेवा सद और इलाचन जोशी ने एक प्रस्ण उठाया और उसके बाद में एक लंबी बहस हुई जिसमें हिंदी के उसमें के बड़े सभी आलोचकों ने उसमें हिस्सा लिया उसमें रामचंद सुकल हिंदी में थे लेकिन रामचंद सुकल कोचुंकी उपन्यास बहुत जादा नहीं कुछ लोगों ने का इसमें बोड़ी भारी कला है उन्होंने देनिक जीवन का वर्णन किया रगुपति सहाई ने इसका प्रेमचंद के समर्तन में लिखा कई लोगों ने विरोध में लिखा एक मुद्दा जो आया वो आया कि इसमें कलात मक्ता का प्रस्ण उपन्या उपन्यास तो नकल और मुद्दा का प्रस्ण उपन्यास्व महत्पून और इस मुद्दा को लेकर करए भी बहूत बैस हूई का कि जीवन की गटनाओं का यथा तथ्य वर्णन होता तो जीवन की गटना है तो आपकी है प्रेमचंद ने तो जीवन रचा नहीं जीवन तो स कि नमाज की उन सब चीजों का वडदन कर दिया तो लेख की मोलिक्ता का है तो लेख की मोलिक्ता का प्रस्व्यपोह ने कि आपने नया क्या किया तो कहेंगे साथ नहीं मैंने तो यह सूर्दाश का चरितर दिया या कोई भी पात्र दिया यह पूरे जीवन को मैंने संयोजित किया आपका इसमें कुछ नहीं तो वह आरोप यह लगा और यह प्रस्ण उठने लगा कि अंतते रचना का जो मुल्यांकन होता है वह रचनाकार की मोलिकता से जु तो यह चाया किती महत्पूर्ण है फिर लोगों ने फिर तुलसी दास पर बड़ा आरोप लगाए बाद में काया कि नाना पुरान निग्मा गमों से तुलसी दास ने कथा ले करके लिखी तो तुलसी दास की कितनी मोर लिखता है तो इस तरह के बहुत सारे विवाद हिंद अध्मास के सिद्धांत' jáad और मानिता ओं को ले करें फिर एक और हिंदी में बहुत दिनों तक्ति पुस्तक aspect of the novel वह बड़ी यह तरह चलती लगता है कि सारे सिद्धांत जो है हमको तो faster की इस किताब में मिल जाता है बहुत ज़्यादा उपन्यास के बारे में कोई बहुत चिंतन हमारे यान नहीं मिलता लेकिन कभी-कभी बड़े मोलिक प्रस्ण हिंदी आलोचना उठा देती है जिसमें से कुमर नाराइण ने यस पाल के जुटा सच की आलोचना करते समय कहा कि इसमें तो अकबारों की कत्रन देश विवाजन की घटनाओं का मार विवरन ने आज यह हुआ आज यह हुआ आज यह घटना घटी आज ऐसा हुआ यह और इसमें सीर्षक दिया कुमर नाराइण ने कि कवी दृष्टी का भाव अगर किसी रचना में कवी अठाकार रहे गद्य लेकर के वह अच्छा उपन्यास नहीं लिख सकते इसलिए कविता का गद्य में या उपन्यास में कितना दखल है इसको लेकर के भी एक लंबी बहस अभी भी हिंदी के में चल रही है जिसमाना जाता है कि काव्य महत्वपूर्ण है उस उपन्यास इसको लेकर के भी बहुत सारे सवाल आये और विनोद कुमार सुखल के उपन्यासों की जैसे वड़ी तारीफ होती है क्योंकि उसमें एक विशेश परकार की कवी दृष्टी प्रेमचंद के उपन्यासों में या यसपाल के उपन्यासों में बगवचंडण वर्मा के उपन संब्भ और इस तरह कि अलोचना का अभी प्रमुक फिरम्ख सिल्दाने और इस यतातवाद का संबंद उपण्यास उदे के कारणों से है और उसके पाठक को भी और यह बढ़ा महत्पून है कि नाटक के दर्शक होते हैं कविता के स्रोता होते हैं लेकिन उपन्यास का पाठक होता है और यह पाठक का जो मनविज्ञान होता है वह उपन्यास के रचना को प्रभावित करता है इसलिए को लिगता तो कैसा लिगता हर पातर हर पाटक यह देखता अगर मैं लिखता तो इसकी कथा को इस तरह से लिख सकता था तो यह एक तरह की पाथक-वादी जो आलोचना है वह आलोचना भी उपयास के संदर में मेतपोंढें क्योंकि आप धेरियंसिट आप के पास पुस्टक होती है, आप के पास समय होता है, आप आराम से एक दिन, दो दिन, तिन दिन, दो गंटे चार गंटे लगातार उस उपन्यास की दुनिया के अंदर रहते हैं तो आप उस दुनिया की पूनर रचना कर रहे होते हैं और लेखक की कमियों पी पर उंगली उठाते हैं इस तरह उपन्यास के साथ विकास के साथ उपन्यास को जांचने मानने के सिद्दान्त और मानदंड भी आए और उन में से अभी भी सरवादिक प्रसलित जो मानदंड है वो यथातवाद है और यथातवाद से जुड़ी हुई बाकी जो बारीकिया होती है वो इसके सिद्दान्त में देखने को मिलती है